नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope all is well. Today we are going to start next topic. स्वागत है आपका JK Exam Cracker में। This is presented by me Sahil Thakur. और आज का जो टॉपिक आपके रहने वाला है वो है, इससे पहले हमने डिस्कस किया था ओरिजिन और डेवलपमेंट। आज हम जो पढ़ेंगे वो कमेटीज पढ़ेंगे जो आपके सिलेबस में और कौन-कौन से लॉज पास हुए हैं कोऑपरेटिव को लेके। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं 1904 और 1912 का एक्ट जो आया है कोऑपरेटिव को लेके, वो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर आपने लेक्चर नहीं देखा है इससे पहले वाला, वो लेक्चर देख लें, ठीक है। This is lecture number 7, I I hope lecture number 7। और आज हम डिस्कस करेंगे डायरेक्ट हिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव को। जब भी पढ़ना है उसको दो, अ, पार्ट्स में पढ़ना है। सबसे पहले पढ़ेंगे हम, अ, कोऑपरेटिव सोसाइटी बिफोर इंडिपेंडेंस और कोऑपरेटिव सोसाइटी आफ्टर इंडिपेंडेंस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर है क्योंकि दो तीन क्वेश्चन आपके इधर से ही निकलेंगे। जितना भी आपके सिलेबस में ये लिखा हुआ है, ये सीरीज ऑफ LEGISLATION ऑन कोऑपरेटिव और various committees at national level, तो इसको आज, आज हम कोशिश करेंगे कवर करने की। ओके, ये 1904 वाला एक्ट हमने खत्म कर दिया, 1912 वाला ही खत्म कर दिया। आज हम देखते हैं कि कौन-कौन सी कमेटी जो है बिफोर इंडिपेंडेंस बैठाई गई थी, जिसको हमने काफी डिटेल में पढ़ना है। पहली कमेटी जो मैकलेगन कमेटी, फिर रॉयल कमीशन बैठाया गया, Gadgil committee, cooperative planning committee और मेहता कमेटी। अब इन ये जितनी भी कमेटी है इनके ईयर याद होनी चाहिए कि कब कमेटी आई और क्या-क्या रिकमेंडेशन इन इन कमेटी ने दी है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देख लेते हैं मैकलेगन कमेटी जो है वो बैठी कॉपरेशन को, कॉपरेशन पे 1914 में, ठीक है। कब अपॉइंट हुई ये कमेटी कोऑपरेटिव को लेके? मैकलेगन कमेटी जो है 1914 में अपॉइंटमेंट हुई और इसने रिपोर्ट जो सबमिट की 1915 में, और इन्होंने जो प्रिंसिपल दिया, ठीक है, इनका, इनका पूरा नाम था एडवर्ड मैकलेगन। ओके, अब इन्होंने जो प्रिंसिपल दिया वो वन वोट वन मैन दिया। इसके अलावा इन्होंने जो रिकमेंडेशन दी, ठीक है, वो दी formation of apex and central level cooperative banks की फॉर्मेशन के लिए रिकमेंडेशन किया। ओके, और माना जाता है कि this is the first committee, okay, this is the first committee on the cooperation in, in India, Maclagan committee. और देखो आपको पता है कि 1904 में क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट आया, 1912 में कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट आया, ठीक है। ये दो ही एक्ट इंडिया में अभी तक बने हैं, ठीक है। और इसी पे कमेटी बैठाई गई। कमेटी कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए इसलिए बैठाई गई क्योंकि कोऑपरेटिव सोसाइटी में क्या-क्या चेंजिंग लानी है, क्या-क्या इंक्लूड कर सकते हैं, इसीलिए उन्होंने कमेटी बैठाई और उन्होंने ये, ये रिकमेंडेशन दी जो मैंने बता दिया। Formation of the provincial bank were firstly recommended by the Maclagan committee. तो प्रोविंशियल बैंक के लिए भी फर्स्ट टाइम जिसने, जिन्होंने रिकमेंड किया था वो थे मैकलेगन कमेटी, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। ओके, इनका फुल नाम भी पता होना चाहिए कि फुल नाम क्या है। एडवर्ड मैकलेगन जो है इनका फुल नाम है। और इन्होंने किसकी बात करी है?
इन्होंने रिकमेंडेड रिकमेंडेशन किया था three tier structure in every provinces. Three tier structure हो गया कि तीन लेवल पे, मतलब ये हुआ एक आ गया स्टेट लेवल, जैसे मतलब हो गया कि स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और विलेज लेवल पे। वैसे ही थ्री टायर स्ट्रक्चर, जैसे आपने पंचायती राज पढ़ा होगा वहां पे भी थ्री टायर स्ट्रक्चर होता है। इसमें भी उन्होंने थ्री टायर स्ट्रक्चर की बात करी। वो क्या थे, उन्होंने बोला कि प्राइमरी एट बेस जो होना चाहिए, सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक जो है वो मिडिल लेवल पे और प्रोविंशियल कोऑपरेटिव बैंक जो है अपेक्स लेवल पे। प्रोविंशियल कोऑपरेटिव बैंक आज की डेट में मतलब हो गया स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, ओके। तो मतलब हो गया स्टेट पे, डिस्ट्रिक्ट पे और विलेज लेवल पे। इस तरह से थ्री टायर स्ट्रक्चर जो है वो भी इन्होंने रिकमेंडेशन किया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि वन मैन वन वोट जो है प्रिंसिपल वो भी इन्होंने दिया, ओके। ये बात तो थी जब 1914 और 1919 में जब क्या चल रहा था, फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रही थी, उस दौरान में ये कमेटी बैठाई गई। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 भी आया है, इसके बाद वाली क्या डेवलपमेंट हुई है, ठीक है। आपके सिलेबस में डेवलपमेंट लिखा है और LEGISLATION लिखा है और लिखा है कमेटी, जो तीनों को कंबाइन करके पढ़ेंगे ताकि आपका ये जितना भी पोर्शन है सिलेबस का कंप्लीट हो जाए, ओके। अब ये जो एक्ट आया, जो LEGISLATION आया, इसमें कोऑपरेटिव को लेके क्या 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 आया है वो देखना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ओके। इस एक्ट को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को क्या बोलते हैं, मॉन्टेगी चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या किया, जो कॉपरेशन है, cooperation as subject transfer to the provinces and provinces were authorised to make their own cooperative law. कहने का मतलब ये है प्रोविंसेस जब भी मैं बोलूंगा आज की डेट में जैसे होगी स्टेट्स, ठीक है, और एक आ गया सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट्स और डिफरेंट स्टेट्स। तो प्रोविंसेस बोला जाता था ऑलमोस्ट स्टेट्स को जितनी भी थी इंडिया में, okay, at that time British के टाइम में, क्योंकि ये सब टाइम कौन सा हो गया मॉडर्न हिस्ट्री में, ब्रिटिश के टाइम वाला है। इसमें क्या ये पहला एक्ट आया जिसने बोला कि हर एक स्टेट जो है, प्रोविंसेस जो है वो अपना एक्ट ला सकती है अपनी स्टेट में। सर वो कैसे, देखो ये जम्मू कश्मीर का एक्ट आया, जम्मू कश्मीर का एक्ट जो है वो जम्मू कश्मीर पे ही लागू होता है, जिसका मतलब हो गया कहीं ना कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट ने पावर दी है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है अपनी कोऑपरेटिव को लेके जो जो भी लाज बना सकती हैं वो उनकी मर्जी है, स्टेट वाले ला सकते हैं। इसी तरह से उस टाइम में जो जो प्रोविंसेस थी उन्होंने बोला कि आप जो जो लाज लाना चाहते हैं अपनी अपनी स्टेट में वो ला सकते हैं। जैसे जम्मू कश्मीर होगा तो ये तो एट that time तो प्रिंसली स्टेट थी। Let us take example of Rajasthan या फिर हरियाणा वगैरह, ये, ये हरियाणा का अलग से ला आया होगा या फिर, अ, यूपी का अलग से आया होगा, ठीक है। तो ये अलग अलग लाज बने। वैसे ही देखा जाए तो ये मुंबई के साथ में यहाँ पे बॉम्बे जो है सबसे फर्स्ट माना जाता है कि बॉम्बे कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 1925 में बना इस एक्ट के बाद। और इन्होंने क्या है, this was the first provincial act to be passed और इन्होंने इंट्रोड्यूस किया वन मैन वन प्रिंसिपल, ठीक है, one, one man one vote principle जो है इन्होंने दिया। अब इसमें याद क्या करना है आपने कि पहली बार जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के दौरान में स्टेट को पावर दी, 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 दी कि ताकि आप अपना कोऑपरेटिव लॉस बना सकते हो, ठीक है। और इसी में फर्स्ट जो कोऑपरेटिव सोसाइटी बनी वो बॉम्बे कोऑपरेटिव सोसाइटी बनी और स्टेट ने अपने एक्ट पास किया 1925 में। ये काफी इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। अब इस तरह इस, इसी दौरान में इसके बाद जो है एग्रीकल्चर की सिचुएशन इंडिया में क्या थी, एग्रीकल्चर की सिचुएशन ठीक नहीं थी, इसलिए रॉयल कमीशन बैठाया गया एग्रीकल्चर के बेस पे। इसको अपॉइंट किया 1926 में और इन्होंने रिपोर्ट दी 1928 में। आपको पता है कि इसी दौरान में साइमन कमीशन भी आया था, ठीक है, अगर मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी है आपने, ओके, साइमन कमीशन भी आया है मॉडर्न हिस्ट्री में। That is not our point जो है कोऑपरेटिव के लिए, लेकिन ये पता होना चाहिए कि अपॉइंट कब हुआ 1926 में, रिपोर्ट 1928 में, और इस कमेटी को कौन हेड कर रहे थे, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो एच कैल्वर्ट जो है रॉयल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर, वो इसको क्या कर रहे थे, हेड कर रहे थे। अभी उन्होंने रिकमेंड क्या किया रॉयल कमीशन ने, उन्होंने बोला कि क्योंकि सबसे पहली बात है कि ये एग्रीकल्चर के बेस पे थी, ओके, उन्होंने बोला कि सिंगल पर्पस कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो होनी चाहिए, सिर्फ एक ही पर्पस होना चाहिए कोऑपरेटिव का सोसाइटी का, वो वाली उन्होंने रिकमेंडेशन की। और उन्होंने एक बात और भी बोली है जो आपको पता होना चाहिए, ये है, just wait, H V Calvert जो है, जो इस कमेटी को हेड कर रहे थे, उन्होंने ये बोला if cooperative fails there will be fail the hope of the rural India, ठीक है। उन्होंने बोला कि अगर कोऑपरेटिव फेल हो जाती है तो जो हम उम्मीद, जो हम उम्मीद कर रहे हैं इंडिया, रूरल इंडिया को फॉरवर्ड करने के लिए, वो फॉरवर्ड नहीं हो सकती है, ओके। इसी दौरान में, इसी कमेटी के दौरान में इन्होंने क्या दिया, एक रिकमेंड किया कि आप, आपको क्या करना है, सेटअप करना है लैंड मॉर्टगेज बैंक। तो आपको पता होना चाहिए कि लैंड मॉर्टगेज बैंक जो है इसकी रिकमेंडेशन जो है, इसको सेटअप करने की रिकमेंडेशन किन्होंने दी थी, ये भी रॉयल कमीशन ने दी थी, ओके। 1929 में एक और डेवलपमेंट होती है जो कि आपके सिलेबस में भी है, डेवलपमेंट ऑफ कोऑपरेटिव, वह है national cooperative union of India जो है उसको एस्टेब्लिश किया गया। ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि, और इसकी फुल फॉर्म भी और बॉडी भी क्या पता होनी चाहिए। और ये क्यों बनाई, क्योंकि ताकि प्रमोट कर सके, स्ट्रेंथन कर सके कोऑपरेटिव सेक्टर को, ओके। इसके बाद आरबीआई को सेटअप किया गया। आरबीआई को सेटअप क्यों किया गया, ये सबसे पहली बात है कि आरबीआई एक्ट जो आया 1934 में आया और 1935 में जो है बैंक को एस्टेब्लिश किया, 1949 में जो है नेशनलाइज किया गया आरबीआई को। लेकिन आरबीआई बनाया था यंग हिल, हिल्टन कमीशन के नाम पे, ठीक है, हिल्टन यंग रॉयल कमीशन जो है इन्होंने रिकमेंड किया था आरबीआई बनाने के लिए, ठीक है। इसी के दौरान में एक कमेटी बैठाई गई जिनको जो बोला जाता है मेहता कमेटी, ठीक है। ये पॉइंट की ये काफी इंपॉर्टेंट कमेटी है 1937 में। अब इन्होंने क्या बोला, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इन्होंने बोला कि कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है उसको रीऑर्गेनाइजेशन करो, कोऑपरेटिव सोसाइटी को, कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी को, और उनको बनाओ मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव। मल्टी कोऑपरेटिव हो गया मोर देन वन कोऑपरेटिव होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल हमने अभी डिस्कस किया कि रॉयल कमीशन जो था एग्रीकल्चर पे बैठा था, इन्होंने क्या बोला था, सिंगल पर्पज कोऑपरेटिव सोसाइटी होनी चाहिए। लेकिन इन्होंने बोला कि सिंगल पर्पज नहीं, मेहता कमेटी ने काफी इंपॉर्टेंट कमेटी, आपने डायरेक्ट ये याद कर देना है कि मेहता कमेटी कब आई और इसने क्या बोला, मल्टी पर्पज कोऑपरेटिव के बारे में बोला। सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम में कुछ भी इतना खास नहीं हुआ है और 1939 और 45 के पीरियड में भी इतना ज्यादा कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं स्टिमुलस मिला है, वो देख लेते हैं। Further stimulus to the growth of the urban cooperative credit structure को बूस्ट मिला है इस दौरान में, ठीक है। क्यों इस दौरान में क्या हो रहा था, वर्ल्ड वार सेकंड हो रही थी। ओके, वर्ल्ड वार सेकंड जो है 1939 से 45, तो इस दौरान में भी काफी डेवलपमेंट नहीं हुई है, क्योंकि वार लाइक सिचुएशन जब भी होती है तो कोऑपरेटिव को लेके कुछ भी इतनी खास डेवलपमेंट नहीं हुई। लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंट है, multi unit cooperative society act बना 1942। अब यही एक्ट जो है मल्टी कोऑपरेटिव सोसाइटी, देखो इससे पहले कमेटी आई थी जो हमने पढ़ी अभी, ये आई थी मेहता कमेटी। इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी कि मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव, मल्टीपर्पज हो गया मोर देन वन, अ, पर्पज के लिए कोऑपरेटिव सोसाइटी बनानी। इन्होंने क्या किया, कमेटी ने रिकमेंडेशन दी। अब ये एक्सेप्ट कब हुई, गवर्नमेंट एट that time जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उनने एक्सेप्ट की और उन्होंने बना दिया multi unit cooperative society act 1942। अब इसमें किया गया, अकॉर्डिंग टू this act जो है, जो पावर थी किसकी, सेंट्रल रजिस्ट्रार की, अब तक cooperative to the state registrar for the all practical purpose. बस इसमें याद रखना है कि मल्टी यूनिट कोऑपरेटिव सोसाइटी में जो सेंट्रल रजिस्ट्रार था, ठीक है, सेंट्रल रजिस्ट्रार से पावर जो डेलीगेट कर दी गई स्टेट रजिस्ट्रार को, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सेंट्रल रजिस्ट्रार से स्टेट कोऑपरेटिव को पावर डेलीगेट कर दी गई। ओके, नेक्स्ट जो है गाडगिल कमेटी, ये काफी इंपॉर्टेंट 1944 में आपने याद रखना है कि गाडगिल कमेटी किसके रिलेटेड है, कोऑपरेटिव के रिलेटेड है, कब आई, 1944 में आई। इन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी, उन्होंने दी कि कंपलसरी एडजस्टमेंट ऑफ डेट होनी चाहिए और setting up of agriculture credit corporation होना चाहिए। इन्होंने बोला कि एग्रीकल्चर की स्थिति अच्छी नहीं है और उसके लिए कुछ कॉर्पोरेशन बननी चाहिए जो कि एग्रीकल्चर वालों को पैसा दे सकें, ठीक है। ये सारी जो भी कमेटी है ये हम इंडिया की इंडिपेंडेंस से पहले पढ़ रहे हैं ब्रिटिश के टाइम में। Okay, wherever cooperative agency are not strong enough, वहां पे एग्रीकल्चर क्रेडिट कॉर्पोरेशन बनाए ताकि हम एग्रीकल्चर वालों को पैसा दे सकें। ओके, नेक्स्ट कमेटी जो है ये प्लानिंग है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है कोऑपरेटिव प्लानिंग कमेटी 1945। ये याद रखना आपने। और इनको चेयरमैनशिप किसने किया, ठीक है, मतलब कि इस कमेटी के चेयरमैन कौन थे, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। चेयरमैन थे आरजी सारिया जो है, इनके चेयरमैन थे। कमेटी को सेटअप किया 1945 में।
अब इन्होंने रिकमेंडेशन क्या दिया वो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बट आपको पढ़ना है। The found the committee found every cooperative society to be the most suitable medium for the democratization of the economic planning and examine each area of the economic development. बस उन्होंने प्लानिंग की कि हम कोऑपरेटिव सोसाइटी को इकोनॉमिकली कैसे डेमोक्रेटाइजेशन कर सकें। ओके, इसके बारे में ही बात करी। ये था प्री इंडिपेंडेंस डेवलपमेंट क्या हुई। इसमें एक काफी इंपॉर्टेंट है कि 1947 से पहले कौन सी कोऑपरेटिव सोसाइटी है जो अभी भी एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है, वो है अमूल। अमूल ने रजिस्टर किया था 1946 में, ठीक है, और अमूल का दूध आप सब पीते हैं और आज की डेट में अमूल जो है तब रजिस्टर हुई थी एज ए कोऑपरेटिव सोसाइटी और आज भी चल रही है, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये कोऑपरेटिव जितना भी हमने पढ़ा प्री इंडिपेंडेंस से पहले, इसको शॉर्टकट देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एक ही पेज में आपने लिखना है इसको। 1892 में नाइकलसन आए, उन्होंने क्या आइडिया दिया था एग्रीकल्चर लैंड बैंक के बारे में। 1901 में आपको पता है कि फेमाइन कमीशन आया था लॉर्ड कर्जन के टाइम में, उन्होंने बोला रूरल एग्रीकल्चर बैंक बनाओ। फिर आया कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी एक्ट 1904, जो फर्स्ट इनकॉर्पोरेशन था इंडिया में, और इनका बेसिक मोटिव क्या था, to provide credit to the cooperatives. फिर आया कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 1912, इन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी, फेडरेशन के बारे में बोला, कोऑपरेटिव और अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को कन्वर्ट करके सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक बनाया। मैकलेगन कमेटी आई 1914 में, उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी, थ्री टायर स्ट्रक्चर बोला, प्राइमरी, प्राइमरी बेस पे और central as well as provincial cooperative banks. इसका कहने का मतलब क्या आएगा, ये इसका थ्री टायर स्ट्रक्चर मतलब ये हुआ कि स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, फिर डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक और विलेज में आगे पैक्स वगैरह, ठीक है। आज की डेट में इनको ये बोलते हैं हम, जो आपके सिलेबस में है, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक और पैक्स, ठीक है। इन्होंने थ्री टायर स्ट्रक्चर वैसे ही बात करी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 वाला आया, उन्होंने जो कोऑपरेटिव था उनको क्या बना दिया, प्रोविंशियल सब्जेक्ट बनाया, और इसी के चक्कर में बॉम्बे कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 1912 आया और ये फर्स्ट प्रोविंशियल एक्ट के थ्रू ये बॉडी बनी। ओके, फिर इसके बाद कोऑपरेटिव प्लानिंग कमेटी की बात करी, हमने बोला कि ये चेयरमैन आर जी सारिया के नाम पे थी और अमूल रजिस्टर की 1947, 1946 में। ओके, नेक्स्ट जो है आज हम डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट जो है development of cooperative in the post independence era. तो आपको ये काफी इंपॉर्टेंट है कि 1947 में देश को आजादी मिल चुकी है। ओके, अब देश को आजादी मिल चुकी है, इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल चुकी है, तो अब इंडिया जो है वो अपने हिसाब से चलेगा और इसके लिए कुछ कमेटी प्लानिंग जो है वो बनानी पड़ेगी, कोऑपरेटिव को कैसे लेके हमने चलना है। ओके, तो वो कहीं ना कहीं काफ़ी लीडर्स का जो है वो रोल रहेगा कोऑपरेटिव को क्या करना, अपलिफ्ट करने के लिए। तो फर्स्ट आपको पता है कि जैसे हमारा, अ, कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट हुआ 26 जनवरी उन्नीस, उन्नीस सौ पचास, अडॉप्ट नहीं इनैक्टमेंट हुई 1950 में, ठीक है। तो इनैक्टमेंट जब भी हुई उसके बाद जो जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया था उसी के आधार पे इंडिया को चलाना था, ठीक है। और उसी में कहीं ना कहीं प्लानिंग कमीशन की भी बात करी उन्होंने, ठीक है। जब देश आज़ाद हो चुका था और प्रधानमंत्री कौन थे एट that time, कौन थे? नेहरू साहब, ठीक है। और जो नेहरू साहब थे उन्होंने बोला कि हम प्लानिंग कमीशन जब भी बिठाएंगे उसमें हम कोऑपरेटिव की बात जरूर करेंगे। तो इन्होंने बिठाया फर्स्ट प्लानिंग कमीशन जि-, जिसको बोला जाता है आज की डेट में फर्स्ट 5 ईयर प्लान, ठीक है। फर्स्ट 5 ईयर प्लान जो कि 1951 और 56, ये काफी इंपॉर्टेंट है, पॉलिटी में भी आ सकता है आपको, इकोनॉमी में भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फर्स्ट 5 ईयर प्लान जो है 1951 56, उन्होंने क्या दिया, एक विजन दिया, क्योंकि देश को आजादी मिल चुकी है, इंडिपेंडेंस, और इंडिपेंडेंस के बाद देश जो है अपने तरीके से चलेगा। उन्होंने विजन दिया कोऑपरेटिव मूवमेंट इन इंडिया में, और उन्होंने एम्फसाइज किया कोऑपरेटिव किसके लेवल पे, पंचायत लेवल पे ज्यादा होनी चाहिए ताकि हम इकोनॉमिक और पॉलिटिकल डेवलपमेंट कर सकें, ठीक है। और इसके साथ साथ में उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि, कि उन्होंने बोला ये फर्स्ट 5 ईयर प्लान में, ठीक है, एट उस टाइम में जो जो गवर्नमेंट थी Nehru government, okay, it provided for the setting up of urban cooperative banks. Urban cooperative bank की बात करें उन्होंने, industrial cooperative for workers, consumer cooperative और हाउसिंग कोऑपरेटिव, उन्होंने फर्स्ट 5 ईयर प्लान में ही बात करी, ठीक है। क्या क्या डेवलपमेंट हुई वो भी देख लेंगे हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्या हुआ, all India rural credit survey जो है कमेटी बैठाई गई 1951 में, और इस कमेटी को बोला गया कि आप बताओ भाई कि कोऑपरेटिव सोसाइटी को लेके क्या करना है। तो इन्होंने क्या क्या रिकमेंडेशन दी और इस कमेटी का फुल नाम क्या है, ये आपको इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए, ठीक है। मतलब कोऑपरेटिव को लेके उन्होंने क्या क्या किया कि कोऑपरेटिव सोसाइटी की विजन जो है उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं इंडिया में, ओके। इस जो जो है ये कमेटी जो आई है इसको हेड कर रहे थे कौन, गोरवाल कमेटी, काफी इंपॉर्टेंट है गोरवाल कमेटी जो है, ठीक है। अब, अब major watershed initiative at the time was appointed by the government of Gorwal committee, ठीक है। At the, at that time जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उन्होंने कमेटी बिठाई जिसका नाम था गरवाल कमेटी, जिसको पॉपुलरली बोलते हैं all India credit survey committee. ये आपको एमसीक्यू के लिए काफी इंपॉर्टेंट है कि गरवाल कमेटी को दूसरे किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब इस कमेटी ने रिपोर्ट जो सबमिट की, देखो अपॉइंट तो की ये कमेटी 1951 में, लेकिन 1954 में जाके उन्होंने क्या किया, रिपोर्ट को सबमिट किया। अब उन्होंने बोला क्या, उन्होंने ये बोला कि जितने भी union cooperative acquired a major interest in the Imperial Bank was converted into State Bank of India 1954। अब क्या था कि जो इंपीरियल बैंक थे, ठीक है, इंपीरियल बैंक जो था इसको कन्वर्ट कर दिया गया SBI, State Bank of India, जो आज की डेट में आप देखते हैं 1955 में, ठीक है, किसको? Imperial bank of India. अब क्यों किया? ताकि हम कोऑपरेटिव को भी ले सकें, उनको भी क्रेडिट दे सकें, सब चीजें। ओके, नेक्स्ट जो है एक और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट इस टाइम में हुई, National Cooperative Development and Warehousing Board was setup. और ये कब किया? इसी के दौरान में, इस कमेटी के रिव्यू के टाइम में। ओके, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ में ही जो आरबीआई है इसको भी अमेंड किया ताकि कोऑपरेटिव को पैसा ये दे सकते हैं, ठीक है, आरबीआई इसको अमेंड किया गया, ठीक है, ताकि RBI was amended to enable it to play a active role in building up of cooperative credit institution, ताकि कोऑपरेटिव क्रेडिट इंस्टीट्यूशन हो गया, कोऑपरेटिव को लेके कितना लोन दे सकता कौन सा इंस्टीट्यूशन, ठीक है, उसके लिए इसको अमेंड किया गया, ठीक है। सेकंड फाइव ईयर प्लान जो है 1956 से लेके 61 में था, इसमें कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपने एक याद रखना है कि ये जो इसमें डेवलपमेंट होगी वो किसके बेस पे होगी, जो All India Rural Credit Survey Committee जो ऑलरेडी बैठाई गई थी, ठीक है। और इसी के टाइम में एक और चीज है, वो है development, National Cooperative Development Fund को क्रिएट किया गया। किसको? नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट फंड बनाया गया इसी फाइव ईयर प्लान 1956 और 61 के टाइम में। ये काफी इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू के लिए आपको पता होना चाहिए, ठीक है। थर्ड फाइव ईयर प्लान जो है ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देख लेते हैं some national institution which came into existence in 1960 और 70 के बीच में। 1960 और 70 के बीच में कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल इंस्टीट्यूशन बने गए जिस जो आपके सिलेबस में है डेवलपमेंट। तो हमने दे, देखना है कौन कौन से नेशनल लेवल पे इंस्टीट्यूशन बनाए गए कोऑपरेटिव को लेके, वो काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, सबसे पहले जो है एग्रीकल्चर रीफाइनेंस कॉर्पोरेशन बनाई गई, ठीक है, क्या बनाया? नेशनल इंस्टीट्यूशन बनाया गया ताकि कोऑपरेटिव को है प्रमोट कर सकें। कौन कौन सी बॉडी जो है कोऑपरेटिव को लेके लोन देगी, कैसे हेल्प करेगी, उसके बारे में बात करी। ओके, सबसे पहले जो है एग्रीकल्चर रीफाइनेंस कॉर्पोरेशन को सेटअप किया गया 1962 में, ठीक है। अब क्यों किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने? ताकि ये प्रोवाइड कर सके लॉन्ग टर्म लोन जो है किसको, कोऑपरेटिव को लेके through Central Land Mortgage Bank के थ्रू ये लोन प्रोवाइड कर सकें। यही एग्रीकल्चर रीफाइनेंस कॉर्पोरेशन बाद में जाके नाबार्ड बनती है। Okay, N A B A R D. Okay, NABARD bank जो है इसी, इसी का जो है पुराना नाम है, किसका? एग्रीकल्चर रीफाइनेंस कॉर्पोरेशन है नाबार्ड का नाम। आज की डेट में हम नाबार्ड बोलते हैं, इसी को सेटअप किया गया था बाद में। ओके, फिर एक और जो बात है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है 1963 में NATIONAL LEVEL पे एक बॉडी बनाई गई, National Cooperative Development Corporation was establish as a statutory corporation by the act of the parliament. अब ये क्यों बनाई गई एनसीडीसी, जो आपके सिलेबस में भी है, was a great boost to the growth of cooperative marketing and processing society के लिए। कोऑपरेटिव मार्केटिंग कैसे करनी है उसके लिए, मतलब कि कोऑपरेटिव में जितनी भी हैंडलूम डिपार्टमेंट आया, अदर डिपार्टमेंट आया, तो मार्केट, मार्केटिंग कैसे करेंगे, बाय कैसे करेंगे, सेल कैसे करेंगे, तभी जाके तो कोऑपरेटिव चलेगी ना। और प्रोसेसिंग सोसाइटी कैसे चलानी है, ये काफी योगदान रहता है एनसीडीसी का, ठीक है। फिर एक और बोर्ड की बात करी जो काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए, NDDB, National Dairy Development Board भी इसी टाइम में बनाया गया था, ठीक है, 1964 के टाइम में। ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए, और इसका ऑफिस कहाँ पे है वो भी पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है एक और, एक और जो वो इंपॉर्टेंट है वो है NCUI, National Cooperative Union of India, इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट जो है fourth five year plan, fourth five year plan में हुआ क्या, फोर्थ फाइव ईयर प्लान में 1969 और 74 में क्या हुआ वो देख लेते हैं, ठीक है। Fourth five year plan gave high priority to the reorganization of cooperative to make cooperative short term and medium term structure viable. It also made necessary provision to provide cooperative with the management subsidy and share capital contribution as well as the rehabilitation of the central cooperative banks. It also emphasized the need to orient policies in favor of the small cultivators. ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मिर्धा कमेटी जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए कि मिर्धा कमेटी जो है उन्होंने क्या बोला, ठीक है। प्रोनाउंसिएशन कुछ भी हो सकती है, उसकी आपने टेंशन नहीं लेनी है। मिर्धा, मिर्धा बोलो, मिर्धा बोलो, कुछ भी बोलो। ये कब बनी? 1965 में। उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला कि standard to determine the genuineness of the cooperative society. हम देखेंगे कौन कौन सी कोऑपरेटिव सोसाइटी जेन्युइन है और जो जेन्युइन नहीं, जो फ्रॉडी है उसको हम बाहर निकाल देंगे। बस यही उन्होंने सजेशन की कि इंडिया में जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है जो जेन्युइन होंगी उसी को रखेंगे, बाकी को हम बाहर निकाल देंगे। ये उन्होंने डिमांड करी, ओके। और क्या-क्या मेजर लिए जा सकते हैं ताकि हम जो ना, जो मतलब ये देखो जो फ्रॉड निकल रही थी, जो कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्चुअल में थी नहीं, कोई भी बंदा उठ के रजिस्टर कर रहा था और बाद में कोऑपरेटिव सोसाइटी थी नहीं, उसको क्या है आउट कर देना है और रिव्यू कर सकें कोऑपरेटिव लॉ को और एलिमिनेट, एलिमिनेट कर सके बाकी वाले पॉलिटिकल इंटरेस्ट वगैरह को, ठीक है। अब इसके बाद जो है फिफ्थ फाइव ईयर प्लान जो है 1974 से 1979 में इन्होंने किसकी बात करी, वो काफी इंपॉर्टेंट है, वो है ये वाला point. The plan recommended the formulation of farmers services cooperative society, okay, ये काफी इंपॉर्टेंट है, फार्मर सर्विसेज कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में उन्होंने बात करी, ओके। और उन्होंने और भी बात बोली कि जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी हैं, देखो इस टाइम में इमरजेंसी थी, आपको अगर पता होगा national emergency at the time of Indira Gandhi, तो काफी उस टाइम में तो डेवलपमेंट हो ही नहीं सकती ना, तो जितना भी था हाई लेवल ऑफ ओवरड्यूज हो चुके थे, जितना भी इन्होंने कोऑपरेटिव सोसाइटी ने लोन लिए थे कहाँ से, बैंकों से, तो काफी ज्यादा एनपीए बोल सकते हैं आज की डेट में कि काफी ज्यादा ओवरड्यूज हो चुका था। तो ये इन्होंने बोला कि हमें जो है स्ट्रक्चर रिफॉर्म की जरूरत है कोऑपरेटिव सोसाइटी की, ठीक है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो है ये आपके सिलेबस में भी है, पैक्स जो है सिलेबस में भी है, और आपको ये पता होना चाहिए कौन से फाइव ईयर प्लान में पैक्स को बनाया गया है। ये एक्चुअल में क्या है, जितना भी फाइव ईयर फाइव ईयर बात कर रहे हैं हम, ये डेवलपमेंट की बात करें क्योंकि आपके सिलेबस में डेवलपमेंट है, और डेवलपमेंट के साथ साथ में हमने लॉज भी देख लिए, साथ साथ में हमने कमेटी भी, जो जो कमेटी आई वो भी देख ली, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सब याद करना आपने। सिक्स फाइव ईयर प्लान में पैक्स आया। प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी जो है वो कौन से फाइव ईयर प्लान में आई है, ये आपको पता होना चाहिए। ओके, पैक्स जो है ऑलरेडी हम आगे लेक्चर आएंगे तब हम पैक्स के बारे में फुल डिटेल पढ़ेंगे, ठीक है, लेकिन आपको कब आया ये पता होना चाहिए। नाबार्ड के बारे में जब लेक्चर लाएंगे हम फुल डिटेल डिस्कस करेंगे, ठीक है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कब पास हुआ ये। नेशनल बैंक फॉर 1981 में नाबार्ड को बनाया गया, इसकी फुल फॉर्म फुल जो है वो national bank for agriculture rural development है, और एक्ट पास किया गया 1981 में पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने, और इसको बैंक को सेटअप किया गया 1982 में। क्यों किया? To provide refinance support to the cooperative banks and to supplement the resources of the commercial bank and regional rural bank to enhance credit flow to the agriculture and rural sector. कहने का मतलब ये है कि इसके नाम से ही पता चल रहा होगा आपको, national bank for agriculture and rural development हो गया कि जितना भी ये लोन दिया जाएगा वो एग्रीकल्चर सेक्टर और रूरल डेवलपमेंट के लिए नाबार्ड को बनाया गया है। बस इतना ही पता होना चाहिए, एक बॉडी जो है नेशनल लेवल पर बनाई। अब ये काफी इंपॉर्टेंट है जो आपका LEGISLATION है, LEGISLATION में ये लॉ जो बने हैं ये इंपॉर्टेंट है। देखो इससे पहले 1942 में मल्टी स्टेट के लिए बनाया गया था एक्ट, अब नाइनटीन एटी, सॉरी, 1942 से लेके 1984 में, अब इसके बाद 2002 में भी जाएंगे, फिर 2011 में भी जाएंगे। क्या क्या डेवलपमेंट हुई 2021, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इधर डेवलपमेंट क्या हुई, इधर क्या हुई, इधर क्या और 2021 में जाके क्या क्या चेंजिंग लाई गई है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सब पता होना चाहिए आपको। With the objective of introducing comprehensive central LEGISLATION to facilitate the organisation and functioning of genuine multi state society and to bring uniformity in their administration and management. अभी एक्ट पास किया गया और इसी, इसने क्या किया, जो earlier multi unit cooperative society act of 1942 जो था उसको रिपील कर दिया। तो क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 1984, 84 वाला जो एक्ट था उसने नाइनटीन एटी, अ, सॉरी, 1942 वाला जो एक्ट आया था जिसका नाम था multi unit cooperative society act को, उसको रद्द करके न्यू जो है वो एक्ट लाया, ठीक है। इसमें कुछ चेंजिंग लाई जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब एक कमेटी बैठाई गई आरबीआई के द्वारा, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आरबीआई ने कौन सी कमेटी बैठाई गई जिसका नाम था agriculture credit review committee under the chairmanship of A M Khusro, ठीक है। ये चेयरमैन थे और किस लिए बैठाई गई ये कमेटी, आरबीआई में मतलब हो गया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो कमेटी बैठाई उन्होंने एग्रीकल्चर क्रेडिट रिव्यू कमेटी बैठाई। एग्रीकल्चर को पैसा जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है, कौन कौन सी बॉडी जो है एग्रीकल्चर को पैसा दे रही है, उसके लिए एक कमेटी बिठाई गई जिसका नाम था प्रोफेसर ए एम चेयरमैन जो थे उनके प्रोफेसर ए एम खुसरो थे, ठीक है। इन्होंने examine the problem of agriculture and rural credit and recommended a major system systematic improvement. The committee recommended that the eighth plan should become the plan for the revival of weak agriculture credit society. ये इनकी रिकमेंडेशन है, जिसकी भी रिकमेंडेशन होती है वो आपको याद कर देनी है, क्योंकि तीन चार बार रिवाइज करोगे आप ये इजीली याद हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, आपने मेंस में तो लिखना नहीं है, आपने प्री के लिए पढ़ना है, I mean to say that MCQ के लिए पढ़ना है, वो दो तीन बार पढ़ लोगे याद हो जाएगा। मॉडल कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट nineteen, अ, नाइनटीन नाइनटी में आया, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। मॉडल कोऑपरेटिव सोसाइटी 1990 में आया, इसने क्या बोला, ये जो आया इनने जो है कमेटी, अ, इन्होंने सबमिट जो रिपोर्ट की वो की 1991 में। अब ये जो मॉडल कोऑपरेटिव एक्ट आया कि जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी इंडिया में है वो इस मॉडल के बेस पे चलेंगी, ठीक है। और ए-, एक एक्सपर्ट कमेटी बिठाई गई अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ, जिनका नाम था चौधरी ब्रह्म प्रकाश जो है, इनको अपॉइंट किया गया by the planning commission to make rapid review of the board status of cooperative movement और suggest further direction and finalise a model cooperative society. और इन्होंने बोला कि ये कमेटी बिठाई जिसका नाम था चौधरी ब्रह्म प्रकाश, और इन्होंने बताया कि ये एक्सपर्ट कमेटी थी। उन्होंने बोला कि कोऑपरेटिव सोसाइटी को लेके हम क्या-क्या चेंजेस ला सकते हैं, क्या-क्या डेवलपमेंट कर सकते हैं, उसके लिए आप बताओ। और इन्होंने फिर फर्दर डायरेक्शन दी और आज की डेट में यही मॉडल कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट जो है मॉडल लगता है इंडिया में, ठीक है। इन्होंने क्या-क्या बोला वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो आपको पता होना चाहिए। ओके, इन्होंने जो कमेटी जो है 1990 में बैठाई, 91 में उन्होंने क्या दे दिया, इसी टाइम में आपको पता होगा एलपीजी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन पॉलिसी लाई थी डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने। Okay, committee suggested its report in 1991 since cooperation is a state subject and each state has its own cooperative legislation covering the cooperatives whose membership is confined to the state. The report of the committee also along with the mo- draft model co- cooperative law was circulated to all the state for the consideration and adopt the state level. कहना मतलब यही कि ये जो मॉडल है ये हर स्टेट में कुछ प्रोविजन होंगे, वो आपने सेंड किए किस पे, ठीक है, एट द टाइम जो भी गवर्नमेंट थी उन्होंने सेंड किया हर एक स्टेट को कि ये एक हमारा मॉडल है कोऑपरेटिव सोसाइटी को लेके और इसी के अकॉर्डिंग आप क्या करोगे, लॉज पास करोगे, ये उन्होंने बोला। लिबरलाइजेशन मैंने बोल दिया। पैरेलल कोऑपरेटिव लेजिस्लेशन, ये काफी इंपॉर्टेंट है कि parallel cooperative legislation at that time चल रही थी। अब पैरेलल कोऑपरेटिव लेजिस्लेशन ये हुआ कि अगर ये एक लेजिस्लेशन है, इसके साथ में एक और सॉरी ये कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो इसके साथ एक और कोऑपरेटिव सोसाइटी होगी, उसके लिए लॉज बनाए गए। ये जो नाइन्थ प्लान था ये आपको बताना चाहिए कि पैरेलल कोऑपरेटिव लेजिस्लेशन जो है ये कब आई। ये नाइन्थ प्लान था 1997 से लेके 2002 में। इसी दौरान में अगर आप हम पढ़ेंगे Jammu and Kashmir self reliant act, ठीक है, सेल्फ रिलायंट कोऑपरेटिव एक्ट, ठीक है, वो कब आया? 1999 में। तो ये उसी की बात कर रहे हैं कि हर एक स्टेट को बोला गया कि आप अपने पैरेलली जो है पैरेलल लेवल पे कोऑपरेटिव के लिए लेजिस्लेशन बना सकते हैं। ओके, क्या बोला इन्होंने वो देख लेते हैं। Since cooperation is a state subject and recognizing the difficulty in having the existing state cooperative act amended on the lines of the Model Cooperative Act, a section of the cooperative and civil society initiated act action to put in place parallel cooperative legislation for the self-reliant cooperatives. तभी तो आया Jammu Kashmir self reliant act. Okay, next जो है सेल्फ रिलायंट का मतलब क्या हुआ? सेल्फ रिलायंट कोऑपरेटिव का मतलब ये हुआ, it is a defined as those which have not received any assistance from the government in the form of equity, contribution, loan or guarantee. तो कहने का मतलब ये हुआ कि गवर्नमेंट ने, ये वो कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है सेल्फ रिलायंट की जिन्होंने गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी पैसा लोन जो है वो नहीं लिया होता है, उसको बोलते हैं सेल्फ रिलायंट, आत्मनिर्भर। ठीक है, सेल्फ का मतलब क्या हुआ? खुद ही सब कुछ करना, तो उनको बोलेंगे यही। अब इस दौरान में जो है कमेटी कौन सी बैठाई गई थी, तो these committee are largely based on the recommendation of the Chaudhary Brahm Prakash committee जो है उसकी। और स्टार्टिंग में 9 स्टेट जो थी उन्होंने ये अडॉप्ट किया मॉडल कौन सा, पैरेलल कोऑपरेटिव सोसाइटी वाला। ठीक है, मतलब पैरेलल कोऑपरेटिव लॉ लेजिस्लेशन ला के। देखो कहने का मतलब क्या है, देखो मतलब ये है कि 1989 में जम्मू कश्मीर कोऑपरेटिव एक्ट था, फिर से 1999 में लाने की जरूरत क्यों पड़ी, समझ गए ना। तो ये जो है पैरेलल लेवल पे एक ये चल रहा था, इसके साथ में ये आज की डेट में भी जम्मू कश्मीर में दो एक्ट जो चल रहे हैं, एक 1989 वाला और 1999 वाला, और 2001-2 वाला जो है वो रूल जो है वो चल रहे हैं। ओके, ये पैरेलल लेवल पे अभी भी चल रहे हैं। और ये क्यों चल रहे हैं, क्योंकि जो मॉडल था कोऑपरेटिव को लेके वो 1990 में स्टार्ट किया, उसकी कुछ बातें जो है वो इंक्लूड करनी थी उन्होंने। तो ये देखो 9 स्टेट जो इनिशियली थी, 9 स्टेट्स उन्होंने इसको अडॉप्ट किया, जिसमें जम्मू एंड कश्मीर भी थी जो मैंने बता दिया, और बिहार, एमपी, उड़ीसा, एपी, ओके, कर्नाटका, झारखंड, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, उन्होंने क्या लाए, पैरेलल कोऑपरेटिव एक्ट जो है उनको इनैक्ट किया। ठीक है, इसके बाद मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट 2002 वाला है, इसने क्या किया, ये आपको पता ही है कि देखो सबसे पहले जो मल्टी स्टेट के लिए कोऑपरेटिव, मतलब मोर देन वन स्टेट में जो कोऑपरेटिव सोसाइटी वर्क करी, जैसे अमूल है वो जम्मू कश्मीर में भी है, गुजरात में भी है, राजस्थान में भी है, हर जगह है। तो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी को कैसे हम रेगुलेट करेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, तो उसके लिए एक्ट लाया 2002 में। देखो इसने किया क्या, 1942 वाला एक्ट आया था, उसको अमेंड रिपील किया 1984 में। अब इसमें भी कुछ चेंजिंग लाई 2002 में। बस वही बात है कि यही चल रही है जो स्टार्टिंग के पॉइंट आए, कुछ पॉइंट इसमें ऐड करेंगे नए वाले और रिपील करते रहेंगे। ओके, मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट जो है enacted in 1984 was modified in 2002 में, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये किया कि the law provided great autonomy to the cooperatives in their decision making process, nomination of government representative on the board was also reduced. अब इसने ये बोला, ये जो एक्ट आया इसने ये बोला कि कोऑपरेटिव को इंडिपेंडेंस है, ऑटोनॉमी है, वो अपने डिसीजन खुद बना सकते हैं और गवर्नमेंट का कोई भी रोल नहीं रहेगा। जितने भी बोर्ड मेंबर होते हैं हाई लेवल पे उनको बैठाया जाता था, उसको भी कम किया जाएगा। ये इसमें बोला, कम हुए नहीं हुए वो बाद की बात है, ओके। फिर उसके बाद NATIONAL LEVEL पे एक पॉलिसी बनाई गई इंडिया में, ठीक है, जिसको बोला जाता है नेशनल कोऑपरेटिव पॉलिसी। अब इसमें क्या बोला, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देख लेते हैं अच्छे से। 2002 में क्या हुआ, government of India introduce national cooperative policy. अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है जो आपको पता होना चाहिए। What is the objective of national cooperative policy, objective में, अ, इंटरव्यू में भी आपको पूछ सकते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव ये था to facilitate an all round development of cooperative in the country. Policy promises to provide cooperative with the necessary support, encouragement and assistance to ensure their functioning as autonomous, self-reliant, democratically managed institution होना चाहिए, अकाउंटेबल होना चाहिए मेंबर के लिए और कंट्रीब्यूशन करना चाहिए नेशनल इकोनॉमी के लिए, ओके। अब इसके बाद क्या हुआ कि based on the recommendation, uh, at the conference of the state minister of cooperation 2002 में क्या हुआ, एक मिनिस्ट्रियल टास्क फोर्स बैठाई गई, ठीक है, मिनिस्ट्रियल टास्क फोर्स बैठाई गई। उनको बोला गया कि फार्मुलेट करो कि हम जो नेशनल कोऑपरेटिव पॉलिसी बनाई है, ठीक है, कौन सी वाली, 2002 वाली, ये वाली नेशनल कोऑपरेटिव पॉलिसी जो बनाई है, इसमें इन्होंने क्या बोला कि जितनी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो सेल्फ रिलायंट होनी चाहिए, डेमोक्रेटिकल, डेमोक्रेसी मतलब हो गया by the people for the people, one vote one man one vote, वो प्रिंसिपल लाने हैं, ऑटोनोमस देनी चाहिए, इंडिपेंडेंस देनी चाहिए, जो एमपी एमएलए या फिर इनका रोल हुआ है उसको कम करना है, गवर्नमेंट का रोल कम करना है, तभी जो तो जाके कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो आपस में अच्छे से काम कर पाएगी। ये उन्होंने इस, इनकी पॉलिसी रही, ठीक है। और आपको पता है कि cooperative society very plays a very important role in the GDP of the India, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, नेशनल इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट काफी ज्यादा पड़ रहे, कर रहे हैं। मिनिस्ट्रियल टास्क फोर्स जो है इसको क्या बोला गया कि आप बताओ कि इंप्लीमेंटेशन कैसे करना है नेशनल कोऑपरेटिव पॉलिसी को, ठीक है। इन्होंने क्या बोला, इन्होंने टास्क फोर्स ने जो है वो सजेस्ट किया कि हम सिंगल लॉ बनाएंगे, ये पैरेलल लॉ जितने भी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल जम्मू कश्मीर में दो लॉ चल रहे हो, दो लॉ लाने की जरूरत क्या है, इनको कंबाइन करके एक ही लॉ बनाओ, ये उन्होंने बात करी, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये बोल रहे हैं। मिनिस्ट्रियल टास्क फोर्स ने बोला कि दो दो लॉ जो हैं ये नहीं होने चाहिए कोऑपरेटिव को लेके, एक ही लॉ बनाओ, और ये कंफ्यूजन क्यों रखी है, तीन तीन चार चार लॉ बना के रखे हुए हैं आपने, ओके। ये बोला इन्होंने कि हर एक स्टेट में जो है single law instead of parallel laws should be introduced in the state. It also recommended among others that in order to depoliticize cooperative, member of parliament और member of legislative assembly should not be allowed to hold office in the cooperative society. और इस कमेटी ने, ठीक है, मिनिस्ट्रियल टास्क फोर्स जो कमेटी बैठाई गई 2002 की national policy for the cooperative के बाद में, उन्होंने बोला कि एमपी एमएलए को नहीं घुसने देंगे कोऑपरेटिव सोसाइटी में, क्योंकि ये जहां जाते हैं वहां पे क्या कर देते हैं, वो आपको पता है क्या कर देते हैं, समझदार हो आप, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि नहीं जाना चाहिए एमपी और एमएलए जितने भी लीडर हैं, ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटी को कोऑपरेटिव के मेंबर ही चलाएंगे, ये बोला। कंपनी अमेंडमेंट एक्ट 2002 आई, ये आपको इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए कि 2002 में कंपनी अमेंडमेंट, देखो सबसे पहले बात है कि ये किस चेयर, ये जो कमेटी आई थी under the chairmanship of doctor Y K Alagh committee जो थी, इनने रिकमेंडेशन दी थी अमेंड करने के लिए कंपनी एक्ट 1956। तो आपको पता होना चाहिए कंपनी एक्ट जो आया ये कब आया, 1956 में। इसके बाद इसको रिकमेंडेशन कब की, 2002 में। और आपको पता है 2013 का भी कंपनी एक्ट आया हुआ है, ठीक है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं डिस्कस नहीं करूंगा। एनसीडीसी अमेंडमेंट जो है ये आपको बताना चाहिए कि एनसीडीसी कब आया और इसकी अमेंडमेंट कब हुई। ये हम एनसीडीसी का लेक्चर जब लाएंगे तब इसको काफी अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस में हमें जितना भी पढ़ा वो क्या क्या इंपॉर्टेंट था, ठीक है। एक तो पढ़ा हमने प्री इंडिपेंडेंस के टाइम में कौन कौन सी कमेटी थी, कौन कौन से लॉज थे, कौन कौन से सीरीज ऑफ LEGISLATION, कौन कौन सी कमेटी बनाई गई, गई थी। अब हमने देखा कि पोस्ट इंडिपेंडेंस 1947 के बाद जितने भी फाइव ईयर प्लान चल रहे थे उसमें कौन कौन सी NATIONAL LEVEL पे बॉडी बनी है, कौन कौन से लॉज बने हैं और कौन कौन सी कमेटी बनी है, वो हमने डिस्कस किया। इन शॉर्ट आपने अगर देखना है तो कैसे हम देखेंगे, इसमें फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में कुछ खास डेवलपमेंट नहीं हुई है। सेकंड फाइव ईयर प्लान में एनसीडीएफ को बनाया गया है, जो है नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट फंड को, जो आपके, आपको पता होना चाहिए इनका टारगेट था फार्मर को जो है पैसा प्रोवाइड करें। थर्ड फाइव ईयर प्लान में क्या हुआ, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। 1961 और 1969 में थर्ड फाइव ईयर प्लान रहा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। इसमें उन्होंने डेवलपमेंट की NCDC national cooperative development corporation को एस्टेब्लिश किया गया बाय द पार्लियामेंट के थ्रू। ये हम काफी डिटेल में पढ़ेंगे एनसीडीसी जब लेक्चर आएगा, ठीक है। अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, दिल्ली में। नाबार्ड जो है एक्ट 1981 के थ्रू नाबार्ड बैंक को बनाया गया, ठीक है। सेवन फाइव ईयर प्लान में क्या हुआ, पैक्स को बनाया गया। देखो ये, देखो ये आपके सारे सिलेबस में दिए गए, एनसीडीसी अलग से दिया है सिलेबस, नाबार्ड अलग से दिया है, पैक्स अलग से दिया है, लेकिन आपको कौन से फाइव ईयर प्लान में ये आई थी बॉडी, ये आपको पता होना चाहिए, तभी तो लिखा है development of cooperatives in the India, ठीक है। तो डेवलपमेंट आपको पता होनी चाहिए, बाकी हम काफी डिटेल में पढ़ेंगे जब ये लेक्चर आएंगे। ओके, मॉडल कोऑपरेटिव एक्ट जो है 1990 में आया और उन्होंने क्या बोला कि ये एक हर एक स्टेट को दिया गया कि ये आपके लिए एक मॉडल रहेगा कोऑपरेटिव सोसाइटी को चलाने के लिए। नेशनल कोऑपरेटिव पॉलिसी 2002 में आई, जिसमें मिनिस्ट्रियल टास्क फोर्स बैठाई गई और जिन्होंने बोला कि एमपी और एमएलए का कोई भी रोल नहीं होगा कोऑपरेटिव सोसाइटी में के बीच में। ओके, बाकी नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि जो प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस है कोऑपरेटिव सोसाइटी इन इंडिया में वो क्या है, ठीक है। और आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा, और अगर समझ आया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें जरूर दोस्तों के साथ। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।